Hello students, कैसे हैं students? Today we are going to discuss about our ninth chapter the world of animals. आज हम अपने नाइन्थ चैप्टर जो हमारा है world the world of animals, इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। और इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे। Which animal have hairs on their body, कौन से animals ऐसे होते हैं जिनकी बॉडी पे हेयर्स होते हैं। Which animal like to live in groups, कौन से ऐसे animals हैं जो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। Why do some animals live in group, कुछ animals ग्रुप में रहते हैं क्यों। Which insect show social behaviour, कौन सा ऐसा इंसेक्ट है जो सोशल बिहेवियर रहता है, मीन दिखाता है, मीन जो सोशल किसी कम्युनिटी में रहता है, सोसाइटी में रहता है। Which animals are shy and do not come out easily, कौन सा ऐसा एनिमल है जो शाई होता है, शर्मीले स्वभाव का होता है और आराम से बाहर नहीं निकलता है, आसानी से बाहर नहीं निकलता है। Are there any animals that we see only at night, क्या ऐसे animals भी हैं जो हम केवल रात को देखते हैं। Where do they go during the day, और वो दिन के समय कहाँ चले जाते हैं। How does living together in a community help us, और एक कम्युनिटी में एक साथ रहना हमारी किस तरह से सहायता करता है। Now let's start our chapter. Babu lives in small village in Himachal Pradesh. Babu एक हिमाचल प्रदेश के छोटे से गांव में रहता है। His family rears sheeps to get wool from them, और उसकी जो परिवार है वो शिप मीन्स जो भेड़ होती है उनको पालता है, किसके लिए, वूल प्राप्त करने के लिए। The hairs on the body of the sheep are removed and the wool is made from them. जो हेयर्स होते हैं जो शिप की बॉडी से वो रिमूव किए जाते हैं और उनसे क्या बनाई जाती है, वूल बनाई जाती है। Do you know any other animal, क्या आप किसी ऐसे दूसरे एनिमल के बारे में जानते हैं जिसके बॉडी पे हेयर्स होते हैं। Do you have hairs on your body, क्या आपकी बॉडी पर भी हेयर्स हैं, बाल हैं। Animals like cat, dog, zebra, lion, horse and donkey have hairs on their body. जैसे animals हैं, लायन है, जेब्रा है, काउ है, हॉर्स है, डोंकी है, इनकी बॉडी पे क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं। They also have external ears, उनके एक्सटर्नल ईयर भी होते हैं। Some animals like elephant have large ears, कुछ ऐसे animals होते हैं जिनके बड़े बड़े कान होते हैं, जैसे एलिफेंट हैं। Okay, hairs of the sheep being removed, जब वूल बनाने से पहले क्या किया जाता है, जो शिप होती है उसके हेयर्स को रिमूव किया जाता है। Shawl and blankets made of wool, और जो शॉल और ब्लैंकेट्स हैं वो किससे बनाए जाते हैं, वूल से बनाए जाते हैं। ठीक है, try to find out at least five animals around you that have hairs on their body.
पांच ऐसे animals के नाम फाइंड आउट करिए जिसके बॉडी पे हेयर्स होते हैं, आपके आसपास में आपको दिखाई दे जाएंगे। Babu's father is a weaver. बाबू का फादर क्या है? मीन्स जो बाबू बच्चा है उसके फादर क्या है? वीवर हैं, बुनने का काम करते हैं, ठीक है। ही वीव्स ब्यूटीफुल शॉल्स, और वो क्या बनाते हैं? अच्छे सुंदर सुंदर शॉल भी बनाते हैं। And blankets from the wool fibre, और वूल फाइबर से ब्लैंकेट भी बनाते हैं। Babu takes his flock of sheep out of for grazing, और जो बाबू है वो अपने शिप के जो फ्लॉक होता है, मीन्स ग्रुप होता है शिप का, उसको बोलते हैं फ्लॉक, जिसमें बहुत सारी शिप्स होती हैं, तो उसको लेके वो चराने चला जाता है। एक group of sheep is called flock. Flock किसको बोलते हैं? शिप्स के ग्रुप को बोलते हैं flock. He takes care of them, और वो उनकी देखभाल भी करता है। Normally all the sheeps stay together, लगभग सभी जो शिप्स होती हैं वो एक साथ रहती हैं। They like to live in herd, और वो किस में रहना पसंद करती हैं? झुंड में। But sometimes two or more of them get separated and fall prey to animals like hyenas, wolves, lions, tigers etcetera. लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ एक या दो शिप्स होती हैं वो झुंड से निकल जाती हैं, और जो हाइना है, वॉल्फ है, लॉयन है, टाइगर है, उनका क्या बन जाती है? वो शिकार बन जाती है। तो यहाँ पे कुछ वर्डिंग दी गई है, मीन्स कुछ animals के ग्रुप को क्या कहा जाता है वो यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले है आंट्स। आंट्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? स्वार्म और आर्मी। मंकी, मंकी के ग्रुप्स होते हैं उनको क्या कहते हैं? ट्रूप्स। बीज के ग्रुप्स को क्या कहते हैं? हीव्स और स्वार्म। बर्ड्स के फ्लाइट, और काउ और गोट के ग्रुप को क्या कहेंगे? हर्ड। कैमल के ग्रुप को क्या कहेंगे? कारवां। Dogs kennel and cats clatter. तो ये कुछ कॉमन नेम्स हैं जो किस animals के डिफरेंट डिफरेंट animals के ग्रुप को दिए जाते हैं, ठीक है। There are many animals that like to stay in groups. बहुत सारे ऐसे animals भी हैं जो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। Elephants, zebras, horses, buffaloes, lions, wolves, deer, beavers, penguin, flamingo, baboons always move in cluster. तो ये जो animals हैं इनके ग्रुप्स को, मीन्स ये animals क्या करते हैं? ग्रुप में मूव करते हैं, ठीक है। Look at the pictures of these animals, there are mostly seen, they are mostly seen in groups. ये कुछ ऐसे animals हैं जो लगभग ग्रुप में ही देखे जाते हैं, जैसे elephants, zebras, monkeys, horses, rabbits and goats. ये हैं कुछ animals जो ग्रुप में रहते हैं। Do you know why some animals prefer to live in groups? क्या आपको पता है कि ये कुछ animals हैं ये ग्रुप में रहना क्यों पसंद करते हैं? There are several reasons for staying in groups. बहुत सारे रीजन हैं जो ग्रुप में रहने के लिए रिस्पॉन्सिबल। बहुत सारे ऐसे रीजन हैं जो ग्रुप में रहने के लिए इनको रिस्पॉन्सिबल हैं। टू स्टे प्रोटेक्टेड, पहला रीजन है कि वो अपने आप को सेफ रखने के लिए ग्रुप में रहते हैं। Weak animals which are prey to other animals usually move in groups. कुछ ऐसे animals जो कमज़ोर होते हैं या दूसरे animals का वो बन सकते हैं, शिकार बन सकते हैं, वो ग्रुप में रहते हैं। Within the group they feel safe, और वो ग्रुप के अंदर क्या फील करते हैं, सेफ कर, सेफ फील करते हैं, सुरक्षित। Deer, zebra and many types of small fishes and birds are example of such animals. Deer है, जेब्राज है और कुछ छोटी छोटी फिशेज भी हैं जो इस तरह के एग्जाम्पल हो सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं to search the food. Food की सर्च के लिए मीन्स भोजन की तलाश के लिए। Animals like wolves hunts in group. जो वॉल्स होते हैं, भेड़िए होते हैं, वो ग्रुप में हंट करते हैं, मीन्स शिकार करते हैं। They help each other in hunting their prey. और वो किसमें हेल्प करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं जब वो शिकार करते हैं, तो ताकि वो उनका शिकार जल्दी हो जाए और उन्हें खाना मिल सके। To look after the young ones, अपने जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी देखभाल के लिए। A group of animal usually has many young ones and few parents to look after them. बहुत सारे एक ग्रुप में बहुत सारे बच्चे हो सकते हैं और कुछ पेरेंट्स होते हैं जो उनकी देखभाल करते हैं। The young ones are taken care by the elders in a group. और जो यंग वंस होते हैं, छोटे होते हैं, उनको बड़ों के द्वारा उनकी देखभाल की जाती है। For example old elephant take care of the baby elephant. उदाहरण के तौर पर हम कहें कि जो ओल्ड एलिफेंट होते हैं, मीन्स बूढ़े हाथी होते हैं, वो छोटे बच्चों की देखभाल करते हैं। ठीक है। टू बिल्ड शेल्टर, अपना रहने के लिए जगह बनाने के लिए भी वो ग्रुप में रहते हैं। Living in groups helps animals to find a shelter और बिल्ड शेल्टर। ग्रुप में रहने से जो animals होते हैं उनको आसानी से शेल्टर फाइंड करने में और बनाने में हेल्प होती है। ठीक है। Next, do you know any animals that make their shelter. क्या कभी आपने किसी ऐसे एनिमल को देखा है या किसी ऐसे एनिमल को जानते हैं जो अपना शेल्टर बनाते हैं, जैसे ant hill, spider and honey bees, ये अपना शेल्टर बनाती हैं। इसके साथ ही है wasp, wasp house, rabbit burrow and beavers house. ये कुछ ऐसे animals हैं जो अपने हाउस को खुद बनाते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो हम देख सकते हैं कि वो अपने हाउसेज खुद बनाते हैं। Insects also show social behaviour. जो इंसेक्ट्स होते हैं वो भी क्या दिखाते हैं, सोशल बिहेवियर शो करते हैं, मीन्स ग्रुप में रहते हैं, कम्युनिटी में रहते हैं। Some animals such as ants, bees, termites live in large group और कॉलोनी। जो आंट्स हैं, बीज हैं और टर्माइट्स वो बड़े बड़े ग्रुप में रहती हैं। A colony of ants for example may consist of thousands of to hundreds of thousand of ants. और जो आंट्स का ग्रुप होता है उसके अंदर हज़ारों की संख्या में या लाखों की संख्या में आपको आंट्स मिल सकती हैं। ठीक है, in in an ant colony each member has a specific job to carry out. और जो आंट कॉलोनी होती है, कॉलोनी होती है, in an ant colony each member has a specific job to carry out. और जो आंट कॉलोनी होती है उसके अंदर सभी मेंबर्स का अपना अपना काम होता है। Some ants defend the colony and attack the other colonies. जो डिफेंस का काम करती हैं वो आंट्स क्या करती हैं कि जो उनकी कॉलोनी होती है उसको प्रोटेक्ट करती है या फिर दूसरी कॉलोनी पे वो अटैक कर सकती है। दे आर कॉल्ड सोल्जर्स, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, सोल्जर्स कहा जाता है। जैसे हमारे सोल्जर्स हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करते हैं और दूसरी कंट्री पर अटैक करते हैं, उसी तरह वो सोल्जर का काम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है some ants look for food and feed the members of the colony. कुछ आंट्स ऐसी होती हैं जो फूड के लिए इधर उधर घूमती है और जो कॉलोनी मेंबर्स हैं उनकी देखभाल करती हैं। दे आर कॉल्ड वर्कर्स, इसलिए उनको क्या कहते हैं, वर्कर्स, वर्कर कहते हैं। The queen ant has the responsibility to lay eggs. जो क्वीन आंट होती है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि एग्स को ले करना, अंडे देना। ठीक है, नेक्स्ट है animals like leopard, foxes, tigers, polar bears and rhinos like to live in live alone. जैसे लेपर्ड है, फॉक्स है, टाइगर है, पोलर बियर है या राइनोज हैं, वो अकेले रहना पसंद करते हैं। This is because they need a lot of food for themselves. ये इसलिए होता है क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा खाना, एक अकेले के लिए बहुत ज़्यादा खाना चाहिए। Since limited food is available in the jungle, और जंगल के अंदर क्या होता है, लिमिटेड फूड अवेलेबल होता है। It becomes difficult for them to share their food, इसलिए उनको अपना फूड शेयर करने में डिफ़िकल्टी होती है, परेशानी होती है। That's why they live alone. Look at the pictures of animals below. कुछ यहाँ पे animals की पिक्चर दी गई है। They feel too shy to face people around, और ये कुछ ऐसे होते हैं जो अपने आसपास लोगों को बर्दाश्त नहीं करते हैं, मीन्स उन्हें अच्छा नहीं लगता है उनके आसपास हैं, जैसे red panda, squirrel, ostrich, leopard. Next है animals that come out out only at night. कुछ ऐसे animals होते हैं जो केवल रात को एक्टिव होते हैं, जैसे they are called nocturnal animals, इसलिए उनको हम क्या कहते हैं, नॉक्टर्नल एनिमल बोलते हैं। ठीक है, like foxes, alligators, bat, rats, owls, hedgehog, crickets and cockroaches becomes active at night. ये animals हैं जो रात को एक्टिव होते हैं। They come out at night due to several reasons. और वो रात को बाहर क्यों आते हैं, उनके रीजन, उसके पीछे भी कुछ रीजंस होते हैं, जैसे to protect themselves from predator, अपने आप को शिकारी से बचाने के लिए। To hunt for their food, mostly nocturnal animals, अपने फूड को शिकार करने के लिए, मीन्स फूड लेने के लिए। For example owls which are active at night catch rats that are also active at night.
और जो आउल्स होते हैं वो रात को बाहर किस लिए निकलते हैं? क्योंकि जो रैट होते हैं वो भी नॉक्टर्नल होते हैं और आउल्स होते हैं वो भी नॉक्टर्नल होते हैं, इसलिए आउल्स को रैट पकड़ने में ईजीली मीन्स आसानी होती है। To avoid competition for food with other animals, और फूड के जो कंपटीशन होता है, फूड के लिए जो कंपटीशन होता है उसको अवॉइड करने के लिए, उससे बचने के लिए, क्योंकि रात को बहुत कम जान, जा, जा, जानवर होते हैं वो एक्टिव होते हैं, बाकी सब कैसे होते हैं, डे टाइम में एक्टिव होने वाले। To avoid heat of the day, और डे ड्यूरिंग डे टाइम बहुत ज़्यादा हीट होती है तो उसको अवॉइड करने के लिए भी वो रात को एक्टिव होते हैं। During the day they sleep in their hiding place like caves, tops of trees, isolated places in our homes and other such lonely places. और दिन के समय वो कहाँ पे रहते हैं? ऐसी जगह पे जहाँ पे लोग नहीं जाते हैं, यहाँ पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा, बहुत ही कम एक्टिविटी होती है। ठीक है। Some animals like to live in the company of other animals. कुछ ऐसे animals होते हैं जो दूसरे animals की कंपनी में रहना पसंद करते हैं। While living together they help each other, और जब एक साथ रहते हैं तो आपस में एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं। जैसे an egret gets a joy ride on the back of a buffalo. एक इग्रेट होता है, बगुला पक्षी होते हैं, वो क्या करते हैं, बेफेलो की पीठ के ऊपर बैठ के घूमते हैं। क्यों? It also gets insects to eat from the buffalo's body, क्योंकि जो बेफेलो की बॉडी पे जो इंसेक्ट्स होते हैं वो उसको खाता है। The buffalo on the head other hand is rid of biting insects. और जो बेफेलो है उसको क्या बेनिफिट होता है कि उससे जो इंसेक्ट्स परेशान करते हैं उससे वो छुटकारा मिल जाता है। ठीक है। नेक्स्ट है we eat together, we live in together, we live together in a community. हम कम्युनिटी में एक साथ रहते हैं। The advantages of living together are that we can share news and views amongst us, कि हम अपने व्यूज़ हैं, न्यूज़ हैं, उनको आप-, आस-, आपस में शेयर कर सकते हैं। We can solve our problems by sharing ideas and working together. हम अपनी प्रॉब्लम्स को भी, आइडियाज़ को भी शेयर कर सकते हैं एक साथ काम करके। We can play together and celebrate the happy moments of our life. हम अपने मोमेंट्स को सेलिब्रेट कर सकते हैं और जो लाइफ है उसको हैप्पीली रह सकते हैं। Together we can develop a suitable environment for a healthy and peaceful life. और एक साथ रहकर भी हम क्या कर सकते हैं कि हमारी जो स्वस्थ ज़िंदगी है या फिर पीसफुल शांतिपूर्वक जो जीवन है उसके लिए हम प्रयास कर सकते हैं या एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं। Sometimes there are disadvantages of living together. और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक साथ रहने में डिसएडवांटेजेस भी होती हैं, हानि भी होती है। When certain things are less and the number of people who need them is more, there is a competition. जब उस कंडीशन में क्या होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कम होती हैं लेकिन उसको यूज़ करने वाले लोग बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए वहाँ पे क्या हो जाएगा, कंपटीशन हो जाएगा। This leads to the jealous rivalry and hatred. इसलिए वहाँ पे क्या हो जाएगी, घृणा हो सकती है या फिर एक दूसरे को देख के जलन हो सकती है, ठीक है। But compare to the advantages disadvantages are few. लेकिन एडवांटेजेस के कंपैरिजन में डिसएडवांटेजेस बहुत ही कम है, मीन्स लाभ के कंपैरिजन में हानि बहुत ही कम है साथ रहने में। Okay, so we should live together in a society. Okay, so this is our chapter.